नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, हमारी रेलवे धीरे धीरे करके देश के रेलवे ट्रैक्स पे ट्रेनों की स्पीड बढ़ा रही है। अभी देश के कई सारे रेलवे ट्रैक्स ऐसे हैं जहां पे 130 की स्पीड हमें देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों, आने वाले एक से डेढ़ साल में देश सहित बिहार के कई सारे रेलवे ट्रैक्स 160 की स्पीड के लायक हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या ये है कि जो ट्रेनों के डब्बे हैं, चाहे हम बात करें एलएचबी कोचेस की या फिर किसी अन्य ट्रेन की, उनकी जो अधिकतम स्पीड है वो 160 है, जिस कारण से उन जो कोचेस है उन्हें 160 पे चलाना पूरी तरीके से सुरक्षित नहीं है। इसी कारण से हमारी जो रेलवे है वो ट्रेनों के डब्बों को बदल रही है और एक बार फिर से बिहार होके जाने वाली एक और राजधानी एक्सप्रेस को मिल चुके हैं तेजस के डब्बे। दोस्तों, कौन सी है ये ट्रेन जिसे मिले हैं तेजस के डब्बे? आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे पूरे डिटेल के साथ। दोस्तों, इस वीडियो करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और बेस्ट का है तो आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे बात करें कि कौन सी राजधानी एक्सप्रेस को मिले हैं तेजस के डब्बे, तो यह है भुवनेश्वर से नई दिल्ली के बीच चलने वाली राजधानी एक्सप्रेस। दोस्तों, अभी ये ट्रेन सप्ताह में डेली चलती है और दोस्तों इस ट्रेन का एक रेक यानी कि एक तेजस रेक भुवनेश्वर पहुंच चुका है, जो कि इस राजधानी एक्सप्रेस को रिप्लेस करेगा। बहुत जल्द दूसरा रेक भी पहुंच जाएगा, जिसके बाद जो ये ट्रेन है वो तेजस के कोचेस के साथ चलेगी। दोस्तों, यदि हम इस ट्रेन के बिहार में स्टॉपेजेस की बात करें तो बिहार में ये ट्रेन गया रेलवे स्टेशन होके जाती है, जिस कारण से बिहार के यात्री भी इस ट्रेन का फायदा उठा पाएंगे। और दोस्तों, जब ये ट्रेन तेजस के रेक्स के साथ चलेगी तब भविष्य में इस ट्रेन को 160 की स्पीड से चलाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। दोस्तों, इस ट्रेन की इस अपडेट पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। नहीं मिलेंगे वीडियो के साथ, के लिए जय हिंद, जय भारत।